हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों कल है 30 सितंबर का दिन, कल है फ्राइडे और कल आने वाला है दोस्तों आरबीआई का मॉनेटरी पॉलिसी। तो मार्केट के लिए कल है बहुत बड़ा दिन। तो ऐसे कौन-कौन से पॉइंट है मार्केट के लिए कल की डेट के लिए इम्पोर्टेंट, वो हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। ठीक है, उससे पहले मार्केट को देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं मार्केट आज की डेट में गिरावट के साथ क्लोज हुआ है 16,818 पे। प्रीवियस क्लोज था 16,858 का, हाई लगाया 16,993 का, लो सॉरी ओपन इस प्राइस पे हुआ, हाई लगाया 17,026 का और लो लगाया 16,788 का। ऐसा मार्केट का हमें मूवमेंट देखने को मिला। अब मार्केट का जो 17,000 का लेवल है ना, ठीक है, वो टिक ही नहीं पा रहा है, वो बार बार टूट रहा है। टेस्टिंग होती है इसकी, डिमांड क्रिएट होती है, लेकिन दोस्तों बाद में वो टूट देता है। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर डिमांड क्रिएट हुई लेकिन उसके बाद काफ़ी बड़ी प्रॉफिट बुकिंग लगभग दो सौ सवा दो सौ पॉइंट की। अब देखते हैं आगे मार्केट किस प्रकार से ट्रेडिंग करता है और कल किस प्रकार से करेगा। ठीक है, तो कल 10 बजे सभी न्यूज़ चैनल और बोल सकते हैं कि सभी वेबसाइट पे एक ही अपडेट आएगा, आरबीआई का मॉनेटरी पॉलिसी, आरबीआई का मॉनेटरी पॉलिसी ऐसा रहा। ठीक है, वो किस प्रकार से रहेगा वो तो कल ही पता चलेगा, लेकिन कुछ अनुमान है मार्केट के एक्सपर्टों के, अगर वैसा रहता है तो ठीक है, और अगर वैसा नहीं रहता है, उनके फेवर में नहीं रहता है, उनके फेवर के अगर नीचे रहता है, तो मान लीजिए उनका अनुमान है कि यहाँ तक रेट हाइक होंगे, यहाँ पर होते हैं तो ठीक है, यहाँ पर होते हैं तो ठीक नहीं है। ठीक है, तो ये चीज़ तो हमें देखने को मिलेगी। कल 10 बजे दोस्तों आने वाली मॉनेटरी की पॉलिसी 28 तारीख को चालू हुई, 29 को आज भी चली और 30 कल आउटकम निकल के आएगा। तो वो आउटकम किस प्रकार से आएगा ये देखने वाली बात है। तो कुछ पॉइंट है वो हम एक एक करके कवर करते हैं। तो यहाँ पर देखिए अमर उजाला के साइट पे लाऊँ हूँ मैं लाया हूँ और ये कल का अपडेट है। ठीक है, मॉनेटरी पॉलिसी आरबीआई की मौद्रिक नीति समीक्षा बैठक आज से चौथी बार भी बढ़ सकती है रेपो रेट। ठीक है, ऐसा बताया जा रहा है। देखिए रेपो रेट बढ़ना तो कन्फर्म है, ठीक है, मतलब जो रेट हाइक होना है वो तो कन्फर्म है। ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं होगा, या मान लीजिए ऐसा कोई एक्सपर्ट नहीं होगा, या ऐसा कोई ब्रोकरेज हाउस नहीं होगा जो रेपो रेट बढ़ने पर ना बोल दे कि इस बार रेपो रेट नहीं बढ़ेगा। ठीक है, बढ़ेगा, क्योंकि दोस्तों हमारा जो इन्फ्लेशन है वो 7% पर है। ठीक है, और शक्तिकांत दास जी का कहना है कि 2% से लेके 6% तक अगर इन्फ्लेशन रहता है तो ठीक है, इससे ऊपर जाता है तो अच्छा नहीं है, इससे नीचे जाता है तो अच्छा नहीं है। ठीक है, तो हमको 6 के अंदर आना है, 6 के अंदर आना है तो डेफिनेटली दोस्तों रेट तो हाइक करना पड़ेगा। कितना होगा ये एक बहुत बड़ा अनुमान है। ठीक है, कितना होगा दोस्तों, 25 होगा, 35 बेसिस पॉइंट होगा, या 50 होगा, या 75 होगा। ठीक है, तो यहाँ तक है, हमें इतनी कोई दिक्कत नहीं है।
जैसे कि आप देख रहे होंगे कि यूएस मार्केट में कितना हड़कंप मचा हुआ है अभी महंगाई को कंट्रोल करने के लिए। पॉवेल साहब नेगेटिव कमेंट्री करते रहते हैं, ठीक है। हमारे शक्तिकांत दास जी ने लास्ट टाइम भी जब मॉनेटरी पॉलिसी शो की थी तब भी उन्हें कोई नेगेटिव पॉइंट सामने नहीं रखे थे। इन्फ्लेशन क्योंकि दोस्तों हमारे कंट्रोल में था तो हम 75 बेसिस पॉइंट तो भूल जाते हैं कि ये नहीं होगा, ठीक है। लास्ट टाइम दोस्तों 50 बेसिस पॉइंट हुआ था, तो अभी एक्सपर्टों का कहना है कि इतना हो सकता है, ठीक है। इतना इतना अगर हो जाता है, अगर ये होता है तो ठीक है, ये भी होता है तो ठीक है, लेकिन 75 तो नहीं होगा। ये दोनों में से कुछ भी अगर होता है रेट हाइक तो सही है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर 75 बेसिस पॉइंट होता है तो फिर तो मार्केट के लिए ठीक नहीं है, ठीक है। अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं भारतीय रिजर्व बैंक की मौद्रिक नीति मतलब मॉनेटरी पॉलिसी पॉलिसी को लेकर होने वाली 3 दिन की बैठक आज से शुरू, मतलब कल से शुरू हो चुकी है, ठीक है। और केंद्रीय बैंक एक बार फिर से जो रेट है वो हाई कर सकती है 0.5 फीसदी, मतलब वही 50 बेसिस पॉइंट, ठीक है। रिजर्व बैंक 3 बार पहले भी रेपो रेट बढ़ा चुकी है इसी परसेंटेज के हिसाब से। उसके साथ ही अगर हम नीचे देखते हैं, ठीक है, तो भारतीय रिजर्व बैंक की मौद्रिक नीति समीक्षा 3 दिन की बैठक जो हम देखने को मिल रहा है कि शुरू हो चुकी है। अगर ऐसा होता है तो रेपो रेट दर में 5.9 मतलब फीसदी पर चले जाएगी, मतलब इतना हो जाएगा। अभी कितनी है दोस्तों, आज की रात तक दोस्तों 5.40 रहेगी, ठीक है, और कल दिन तक वो हो जाएगी 5.90 अगर 50 बेसिस पॉइंट हाइक होती है तो, ठीक है। पिछले हफ्ते ही करीब एक दर्जन केंद्रीय बैंकों ने ब्याज दरों में इजाफा किया, मतलब दूसरे देशों की, यूएस ने, यूरोप ने, ठीक है, बहुत सारी कंट्रियों ने किया। अमेरिका ने 75 फीसदी बढ़ा बढ़त की, मतलब बढ़त की है। क्यों दोस्तों? क्योंकि वहाँ पर जो रेट हाइक है वो इसलिए तेज़ी से करना पड़ रहा है क्योंकि वहाँ पर जो इन्फ्लेशन है वो कंट्रोल में नहीं है। हमारा तो अनुमान से अच्छा आया, हाँ बढ़ के आया कोई दिक्कत नहीं, लेकिन हमारा अनुमान कुछ और था, ठीक है। हमारे जो शक्तिकांत दास जी उन्होंने कुछ और अनुमान दिया था, जिसके कारण दोस्तों हमारा जो इन्फ्लेशन है वो कंट्रोल में आया था। उनका था कि दोस्तों 8.1 आना चाहिए, लेकिन कितना आया था 8.3, मतलब उनके कंट्रोल से बाहर है, जिसके लिए दोस्तों उन्होंने रेट इतनी अग्रेसिव तरीके से हाई किया। दरअसल महंगाई पर काबू पाने के लिए दुनिया भर के केंद्रीय बैंक ब्याज दरों में बढ़ाने को एक मतलब बोल सकते हैं कि बढ़ाने में लगे हुए हैं। और वहीं पर आप देख सकते हैं भारत में खुदरा महंगाई की दर सात फीसदी है, जबकि आरबीआई का लक्ष्य दो से छः फीसदी है, जो मैंने आपको शुरू में ही बता दिया, ठीक है, कि जो महंगाई दर है वो दो परसेंट से छः परसेंट के बीच में रहता है तो ठीक है, छः से ऊपर रहेगा तो अच्छा नहीं है, दो से नीचे रहेगा तो अच्छा नहीं है। मई से लेकर अब तक तीन बार में इनमें से ब्याज दरों में 1.4 फीसदी का इजाफा किया गया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। इस बार भी 1 पॉइंट अगर मतलब 50 बेसिस पॉइंट हो जाता है तो 1.5 मतलब 90 हो जाएगा, मतलब एक परसेंट से ऊपर यहाँ पर रेट, मतलब वो लगभग बोल सकते हैं कि दो परसेंट तक रेट हाइक यहाँ पर शक्तिकांत दास जी ने कर दिए हैं। और भी बहुत सारे यहाँ पर आप देख सकते हैं, रेपो रे, रेपो रेट दर में पचास फीसदी की वृद्धि तय, इसको सर्वोच्च सिक्स पॉइंट टू फाइव फीसदी तक ले जाया जा सकता है। मतलब दोस्तों ये जो है, ठीक है, ये जो अनुमान है अभी आप देख सकते हैं कि सिक्स पॉइंट टू फाइव तक इसको ले जाया जाता है, मतलब साल के अंत तक। अंतिम वृद्धि दिसंबर में रहेगी तो वहाँ पर ज़ीरो पॉइंट थ्री फाइव परसेंट रहने का अनुमान है। ये भी अभी एक अनुमान निकल के आ रहा है। अभी तो पचास बेसिस पॉइंट हो जाएगा, साल भर में इसको दोस्तों इतने ले जाने का अनुमान है। अगर अभी पचास बेसिस पॉइंट बढ़ता है तो फाइव पॉइंट नाइन जीरो हो जाएगा, इसमें फिर पैंतीस ऐड कर देंगे तो हो जाएगा सिक्स पॉइंट टू फाइव। दिसंबर में इतना होने का अनुमान है, ठीक है। तो ये जो पूरा चार्ट मैंने आपको रीड करके बताया, इसके अकॉर्डिंग अगर कल दोस्तों आरबीआई की जो मॉनेटरी पॉलिसी वो आती है तो बहुत सही है। सेकंड सबसे बड़ा रीज़न क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये आरबीआई के साइट के ऊपर लाया हूँ, ठीक है। सब चीज़ मैं आपको पूरा पूरा दिखाता हूँ। यहाँ पर प्रेस रिलीज़ है और ये डेट देखिए क्या है, पाँच अगस्त का, जब मॉनेटरी पॉलिसी आई थी, तीन से पाँच के बीच में मॉनेटरी पॉलिसी आई थी ना, तो वहाँ पर शक्तिकांत दास जी ने जो भी यहाँ पर कमेंट्री दी थी वो सब यहाँ पर अपडेट है, आप देख सकते हैं सब अपडेट है, ठीक है। तो यहाँ पर छठवां पॉइंट हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट था, ठीक है। और छठवां पॉइंट भी कहाँ से इंपॉर्टेंट था वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए कहाँ से, यहाँ से, ठीक है। यहाँ पर बताया था कि नॉर्मली मानसून रह सकता है दो हज़ार बाईस में, सेम वैसा ही रहा, ठीक है। क्रूड ऑयल के प्राइस का अनुमान था कि एक सौ पाँच डॉलर या उससे नीचे रह सकता है, ठीक है। तो हमें देखने को मिल रहा है वो। इन्फ्लेशन पे दोस्तों एक अपडेट दिया गया था कि फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार बाईस से दो हज़ार तेईस तक, ठीक है, कितना रह सकता है, सिक्स पॉइंट सेवन परसेंट, ठीक है, ये एक अनुमान दिया गया था। क्यू सेकेंड में कितना रह सकता है, मतलब अभी क्यू सेकेंड चल ही रहा है और क्यू सेकेंड का इन्फ्लेक्शन आ चुका है कितना, सेवन परसेंट, ठीक है। तो शक्तिकांत दास जी का अनुमान कितना था, सेवन पॉइंट वन परसेंट, जिसके कारण हमारा मार्केट गिरा नहीं और उल्टा भागा। हाँ, हमारा इन्फ्लेक्शन बढ़ के आया था लेकिन अनुमान से बेहतर था, ठीक है। क्यू थ्री में उनका अनुमान है सिक्स पॉइंट फोर परसेंट दिसंबर में, ठीक है, दिसंबर क्यू में, और मार्च क्यू में दोस्तों उनका अनुमान है कि फाइव पॉइंट एट परसेंट तक ये रह सकता है, ठीक है। तो इनमें कोई बदलाव नहीं होगा, ठीक है। क्यू थ्री और क्यू फोर में कोई बदलाव नहीं रहेगा। अगर इनमें बदलाव करते हैं तो ये फैसला मार्केट को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है, और इसके कारण मार्केट में काफ़ी प्रेशर आ सकता है, ठीक है। अभी यहीं पर ख़त्म नहीं होता है कि इन्होंने एक और कमेंट्री दी थी कि क्यू वन, क्यू वन कब का दोस्तों, फाइनेंशियल ईयर 2023 से 2024 का, उसमें, उसमें दोस्तों 5% तक हमारा जो इन्फ्लेशन है वो आ सकता है, ये है शक्तिकांत दास जी का कहना, ठीक है। अगर ऐसा का ऐसा ही वो कल बता देते कि क्यू टू में यही का ये रहेगा, क्यू थ्री में भी, फोर में भी यही का ये रहेगा और क्यू वन में भी यही का यही नंबर रहने वाला है, मतलब आने वाले समय में, ठीक है, तो अच्छा रहेगा। अदरवाइज़ वो और कुछ ऊपर नीचे चीज़ें करते हैं, उनकी कमेंट्री को भी ऊपर नीचे करते हैं, तो डेफिनेटली हमारा जो मार्केट है वो बहुत ही शानदार तरीके से ऊपर नीचे हमें होते हुए देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आप अगर चाहो ना दोस्तों तो वीडियो को पोस्ट करके इस चीज़ का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। आप लोगों के लिए चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके अकॉर्डिंग आप कल मॉनेटरी पॉलिसी को सुन सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, एक और सबसे बड़ा पॉइंट है वो है तीसरा, वो ये है दोस्तों कि जैसे कि मैंने आपको बताया कि क्यू टू का न तो इन्फ्लेक्शन हमने देख लिया कैसा रहा, क्यू थ्री का भी आपको दिखा दिया, क्यू फोर का भी दिखा दिया, ठीक है। अगर इनमें कुछ भी बदलाव नहीं होता है आरबीआई के द्वारा, शक्तिकांत दास जी के द्वारा, ठीक है, तो जो जीडीपी का फोरकास्ट आएगा जो इन्होंने पहले दिया था, ठीक है, वही का वही सेम टू सेम रह सकता है, उसमें भी ये कोई बदलाव नहीं करेंगे, ठीक है। अगर वो क्यू थ्री के इन्फ्लेक्शन में, क्यू फोर के इन्फ्लेक्शन में अगर कुछ बदलाव करते हैं साल के अंत तक, मतलब फाइनेंशियल ईयर 2023 के अंत तक इन्फ्लेक्शन क्या रह सकता है, उसमें कुछ बदलाव करते हैं, तो डेफिनेटली वो जीडीपी के फोरकास्ट के ऊपर भी कुछ ना कुछ बदलाव कर सकते हैं, ठीक है। ये भी सबसे बड़ी बात हमें देखने को मिल रही है, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं 35 पॉइंट से लेके 50 पॉइंट तक यहाँ पर रेट हाइक हो सकते हैं। अब देखते हैं कितना रेट हाइक होगा, क्या जीडीपी का फोरकास्ट रहेगा और आने वाले इन्फ्लेशन का क्या फोरकास्ट रहने वाला है। ये सभी चीज़ को दोस्तों पूरा ग्लोबली मार्केट देखेगा। क्यों? क्योंकि अभी पूरे ग्लोबली मार्केट में सबसे अच्छी कंडीशन हमारे देश की है, ठीक है, हमारे देश की। जो हमारा अगर बात करते हैं आई, हमारा जो इन्फ्लेशन का आई है वो यहाँ पर है, इंटरेस्ट का आई यहाँ पर है, दोनों में दोस्तों बहुत कम डिफरेंट बचा है। बाकी देशों में तो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है, यूएस में, यूरोपियन कंट्रीज़ में बहुत बहुत डिफरेंट है। हमारे दो दोनों आई को जो मिलाना है उनमें बहुत कम डिफरेंट बचा हुआ है, बाकी के देशों में काफ़ी ज़्यादा ही डिफरेंट बचा हुआ है, ठीक है। जब ये दोनों आई आपस में मिल जाएंगे ना दोस्तों तो काफ़ी अच्छी तरीके से मार्केट स्टेबल हो जाएगा, ठीक है। चलो देखते हैं कल की डेट में क्या अपडेट आता है।
उसके साथ ही दोस्तों एक और ये भी सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि है डॉलर। डॉलर का प्राइस आप देख सकते हैं कहाँ से कहाँ भाग चुका है, एक महीने में वो कितना बढ़ चुका है ये भी आप देख सकते हैं, ठीक है। तो इसके ऊपर भी दोस्तों शक्तिकांत दास जी की जो कमेंट्री है वो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, ठीक है, कि आने वाले दिनों में आने वाले दिनों में हमारा जो इंडियन करेंसी है वो कैसा रह सकता है, उसको दोस्तों मजबूत बनाने के लिए जो आरबीआई है वो क्या फैसला लेने वाली, क्योंकि अभी तक कोई फैसला नहीं लिया है, गवर्नमेंट ने भी नहीं लिया, आरबीआई ने भी नहीं लिया है, ठीक है, क्योंकि मॉनेटरी पॉलिसी मॉनेटरी पॉलिसी पास में है, तो वो कल ही जो भी अपडेट देना चाहेंगे वो देंगे, जो भी फैसला लेना चाहेंगे वो कल ही लेंगे। हो सकता है कि आरबीआई के पास जो डॉलर रखे हैं, ठीक है, उसको बेचकर उसको बेचकर दोस्तों थोड़ा सा हमारा जो इंडियन करेंसी उसको मजबूत करना चाहेंगे, क्योंकि लास्ट समय भी यही किया था, अभी भी शायद उसी के अकॉर्डिंग वो करना चाहेंगे, ठीक है। तो ऐसे तीन से चार कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किए। ये चारों पॉइंट को अगर लेके कल बैठ जाओगे टीवी के सामने, न्यूज़ के सामने, तो आपको बहुत सारी चीज़ें दोस्तों क्लियर हो जाएगी, ठीक है। अगर मान लीजिए चारों जो चीज़ें मैंने आपको बताई है, ये अगर चारों चीज़ अलग अलग होती है शक्तिकांत दास जी के अलावा, ठीक है, मार्केट के फेवर में नहीं रहती है, तो समझ जाना कि मार्केट गिरेगा। अगर ये चारों चीज़ें मार्केट के फेवर में रहती है तो ये समझ जाना कि मार्केट ऊपर जाएगा, ठीक है। तो ये था आप लोगों के लिए एक धमाकेदार अपडेट। तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि और भी ऐसे धमाकेदार अपडेट हम आप लोगों तक लाने वाले हैं। तो थैंक यू दोस्तों।